दोस्तों स्वागत है आपके अपने चैनल tec civil में। यहाँ आप देख रहे हैं कि यहाँ पे छत की अब ढलाई होने वाली है, उसके लिए यहाँ पे shuttering का काम किया जा रहा है। shuttering के लिए यहाँ पे बल्ली और जो हमारा प्लाई बोर्ड है वो यहाँ पे लगाया जा रहा है। तो यहाँ पे मैं आपको shuttering लगाने के टाइम में उसमें क्या कुछ गलतियाँ की जाती है, जो अक्सर जो हमारे ठेकेदार shuttering वाले या मिस्त्री होते हैं वो ज़्यादा ध्यान नहीं देते हैं और हम भी ध्यान नहीं देते हैं। हमें तो ऐसा लगता है कि सिर्फ हमारा सरिया सही से उसमें बांध दिया जाए और फिर ढलाई मेरी अच्छे से हो जाए, छत हो जाए। लेकिन क्या आप जानते हैं कि छत shuttering की अगर थोड़ी सी मिस्टेक की वजह से अगर आपका shuttering कोई स्लिप कर जाता है अपने जगह से, या कोई बल्ली टूट जाती है, या आपका बल्ली झुक जाता है, तो आपका पूरा छत में अंडुलेशन यानी छत आपका ऊपर नीचे हो सकता है, आपके छत में बाद में दरार आ सकती है, या फिर shuttering अगर टाइम से पहले आप खोल देते हैं तो, तो भी आपके छत में क्रैक आने का चांस रहता है। तो यहाँ मैं दो से तीन मिस्टेक बताऊँगा और साथ ही ये भी बताऊँगा कि उसको कैसे उसमें देखभाल किया जाए और कैसे उसको सही किया जाए। तो सबसे पहले यहाँ बड़ी मिस्टेक की ये की जाती है, जैसे कि यहाँ आप देख रहे हैं कि जितने भी यहाँ बल्ली लगाई गई है, यहाँ 10 फीट मैक्सिमम देखा जाता है लोग अपने छत की हाइट 10 से 11 फीट रखते हैं अपने रेसिडेंशियल बिल्डिंग के लिए। तो यहाँ आप देख रहे हैं कि जितने भी यहाँ पे बल्ली लगाई गई है, यहाँ कोई भी बल्ली मतलब ज़्यादातर जो बल्ली आप देख रहे हैं कि दो पार्ट में लगाया गया है। क्या हुआ कि एक बल्ली लगाया गया है 8 फीट तक और फिर उसके बाद 2 फीट का इनके पास टुकड़ा नहीं है, तो छोटा सा टुकड़ा यहाँ पे आप देख सकते हैं कहीं पे लकड़ी के फट्टे यहाँ पे ठोक के उसको ज्वाइंट किए हैं, कहीं पे दो बल्ली आपस में उसको कील मार के तब नीचे तक वहाँ ले आए हैं। वो भी नीचे आप देख रहे हैं कि उसको ईंट पे रखा गया है यानी बल्ली को सपोर्ट के लिए। तो मैं कहता हूँ कि ये गलती आपको बिल्कुल नहीं करना है। मान लीजिए वहाँ पे आप आदमी चलता है, सरिया बांधता है, सरिया का लोड होता है, जब मशीन ट्रॉली आप चलाते हैं ट्रॉली का लोड होता है, तो हो सकता है कि वहाँ से वो बल्ली टूट जाए या फिर अपने जगह से हट जाए। तो ऐसी गलती आपको नहीं करनी है, पूरी सीधी सीधी बल्ली आपको नीचे तक लगानी है। एक तो और भी देखा जाता है साइड पे कि बल्ली अक्सर लोग टेढ़े टेढ़े लगा देते हैं, लेकिन बल्ली आपको पूरी सीधी लगानी है। तो आपको ये गलती पहला नहीं करना है कि आपको बल्ली टेढ़ी टेढ़ी नहीं लगानी है, आपको सीधी बल्ली एकदम वर्टिकल लगाना है। और साथ ही जो बल्ली आप लगा रहे हैं वो पूरा एकदम एक ही बल्ली नीचे तक आपका आना चाहिए। ऐसा नहीं है कि आप उसको दो पार्ट में जोड़ के या तब उसको लगा रहे हैं, या फिर लकड़ी के फट्टे उसमें जोड़ के तब आप उसको बल्ली को लगा रहे हैं। तो ऐसी गलती आपको नहीं करनी है। तीसरी चीज़ कि नीचे बल्ली के नीचे ईंट वगैरह लगा दिया जाता है या कुछ भी रख दिया जाता है, तो जब उस पर लोड पड़ता है तो आपका ईंट टूट सकता है। इसके लिए आप कंक्रीट के मजबूत कुछ आपको पत्थर मिल जाएँ बड़े, या फिर लकड़ी के फट्टे जो होते हैं, लकड़ी के फट्टे लगाने की अगर उस पर आदमी चलता है, कोई लोड पड़ता है तो वहाँ से बल्ली टूटे नहीं। तो इस चीज़ का आपको बहुत ध्यान रखना है। कई बार तो देखा जाता है कि बल्ली के टूटने से या फिर एक साथ बल्ली खींच जाती है, वहाँ का तो छत भी गिरने का चांस रहता है। तो ऐसी गलती आपको नहीं करनी है। यहाँ पे दूसरा मिस्टेक ये होता है, जैसा आप देख रहे हैं यहाँ पे कि मैं नीचे से दिखा रहा हूँ कि छत की जो shuttering यानी प्लाई बोर्ड हम लगाते हैं, तो प्लाई बोर्ड जहाँ पे दो प्लाई बोर्ड होता है उसके बीच के ज्वाइंट को यहाँ प्रॉपर बंद नहीं किया गया है। उसमें बीच में आपको ऊपर से आपको मतलब सनलाइट यानी कि रोशनी दिखाई दे रही है, इसका मतलब कि वहाँ पे गैप है।
तो ये जो गैप होता है दो प्लाई के बीच में या छोटा सा साइड में जो टुकड़ा होता है, या फिर आप बीम के लिए जो बॉटम लगाते हैं फिर वहाँ से प्लाई शुरू करते हैं, जैसे ऊपर आप देख रहे हैं, तो उस बीच के गैप को आपको प्रॉपर अच्छे से बंद करना है। अब देखिए, अगर वो खुला रह जाएगा तो उससे हमें दिक्कत क्या होता है कि जब हम उस पर कंक्रीटिंग यानी जब अपना ढलाई करते हैं, हम मसाला उसमें डालते हैं, मसाले में जो हमारा सीमेंट स्लरी यानी सीमेंट होता है और जो पानी हमारा मिक्स रहता है यानी सीमेंट वाला पानी, वो क्या होता है कि उसी गैप से सारा निकल जाता है। जब आप वाइब्रेटर चलाते हैं तो वाइब्रेटर से हमारा पानी क्या होता है कि वहाँ से नीचे सब निकल जाता है, नीचे बह जाता है। तो फिर जो कंक्रीट की मजबूती होती है वहीं आपकी मजबूती ख़त्म हो जाती है। तो अक्सर बोला जाता है कि एम ट्वेंटी यानी एक डेढ़ तीन का मसाला यूज करने के लिए, लेकिन वहाँ से आपका सीमेंट स्लरी निकल जाता है तो आपका जो कंक्रीट की मजबूती है वहीं पे ख़त्म हो जा रही है। तो फिर जो छत आपका जितना मजबूत होना चाहिए वो मजबूती नहीं मिलता। तो दो प्लाई के बीच का जो गैप है या जो बॉटम यानी बीम और छत के बीच का जो गैप है उसको बंद करने के लिए आपको सिंपल सा एक काम करना होता है जो कि ईजिली अवेलेबल होता है। जो घर में हम जो पुट्टी कराते हैं, आपको बहुत सस्ती पुट्टी भी मिल जाती है शटरिंग के लिए हमारे, तो आपको वो क्या करना है, वही पुट्टी आपको घोल लेना है। उसमें आपको जो शटरिंग के लिए फेविकॉल मिलता है, फेविकॉल उसमें मिक्स करके और जितना भी गैप है आपको वहाँ पे ये पुट्टी अच्छे से वहाँ पे लगा देनी है, चाहे बीम हो या फिर यहाँ पे आप छत छत में देख रहे हैं पुट्टी अच्छे से लगा दी गई है। पुट्टी लगाने के बाद जो शटरिंग टेप आता है, शटरिंग टेप वहाँ पे आप लगा सकते हैं। और फिर आपको क्या होगा कि जो भी गैप है आप यहाँ पे पुट्टी और शटरिंग टेप लगा देंगे तो वहाँ पे पैक हो जाता है। फिर आप उस पर कंक्रीटिंग करते हैं या वाइब्रेटर चलाते हैं, मसाला डालते हैं तो वो वहाँ से नहीं गिरता है। तो इस तरीके से हम अपने शटरिंग में ये थोड़ी बहुत देखभाल करके अपना छत को काफ़ी मजबूत बना सकते हैं और अपने बहुत नुकसान होने से बच सकते हैं।